नमस्कार, Arogya Mantra में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं वनिता। दोस्तों, आज Arogya Mantra में हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो आजकल बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम है और ये प्रॉब्लम यंगस्टर्स में भी बहुत ज़्यादा देखी जा रही है। ये प्रॉब्लम है Low Blood Pressure की। Low Blood Pressure होता क्या है, किस वजह से इसकी प्रॉब्लम होती है और क्या है तरीका इससे निपटने का, आज यही जानने की कोशिश करेंगे Arogya Mantra में। लेकिन अपनी चर्चा को शुरू करने से पहले आपको याद दिलाते हैं हमारा हेल्पलाइन नंबर जो है zero one two nine four zero four zero four zero four. इस नंबर पर कॉल करके आप Jiva के साथ अपने आप को फ्री में रजिस्टर करा सकते हैं और उसके बाद यहाँ से डॉक्टर ही आपको कॉल करते हैं, पूछते हैं क्या है समस्या और बताते हैं उसका हल। और आइए अब स्वागत करते हैं हमारे खास मेहमान का जो हमारे आज के इस विषय पर हमारे साथ चर्चा करेंगे, विश्व प्रसिद्ध आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर प्रताप चौहान जी। डॉक्टर साहब नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
शुक्रिया जी।
Low Blood Pressure बहुत ज़्यादा कॉमन है आजकल, इवन यंगस्टर्स में भी देखा जाता है।
जी जी जी। हम्म।
आ, किस वजह से होता है ये?
देखिए, सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि Blood Pressure होता क्या है। Low Blood Pressure को बाद में समझाएंगे, पहले Blood Pressure क्या होता है ये ज़रूरी समझना है। आपने अक्सर जो है ये शब्द सुना है कि Blood Pressure हो गया है, मुझे बीपी हाई हो गया है या किसी मुझे बीपी लो हो गया है, तो थोड़ा सा जानना चाहिए कि आखिर क्या है मसला, क्या है, क्या भला है। तो हमारा जो हृदय है, हार्ट जो है, जिसको आप निरंतर देखते हैं कि वो धड़क रहा है, दिल की धड़कन आपने अक्सर सुनी होगी, तो उसका फंक्शन है कि वो धड़कता रहता है और धड़क के वो जो है पूरे शरीर में खून की सप्लाई, रक्त का जो है प्रवाह वो पूरे शरीर में एक एक छोटी छोटी कोशिकाओं में जो है रक्त पहुंचाता है। तो जब वो धड़कता है, यानी कि वो पंपिंग करता है, ब्लड को पंप आउट करता है, तो उसमें कॉन्ट्रैक्शन होता है। कॉन्ट्रैक्शन जब होता है तो उस समय जो हमारी आर्टरीज में जो प्रेशर होता है उसको हम कहते हैं सिस्टोलिक Blood Pressure. ऊपर वाला, जैसे आपने सुना होगा कि ऊपर वाला Blood Pressure मेरा इतना है, नीचे वाला मेरा इतना है, आपने अक्सर सुना होगा इस तरह की। तो वो जब वो कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वो है ऊपर वाला Blood Pressure, और जब हार्ट वापस फैलता है, रिलैक्स करता है, वो है डायस्टोलिक Blood Pressure, यानी कि जब वो उसको हम कहते हैं नीचे वाला Blood Pressure. तो नॉर्मली एक नॉर्मल स्वस्थ जो व्यक्ति होता है उसमें 120-80 Blood Pressure आपने सुना होगा कि ऊपर वाला 120 होना चाहिए, नीचे वाला 80 होना चाहिए। इसको हम नॉर्मल Blood Pressure मानते हैं। इससे ऊपर अगर जाएगा तो उसको हाई Blood Pressure कहेंगे, और इससे नीचे अगर रहेगा तो Low Blood Pressure उसको कहते हैं। कुछ लोगों में एक नेचुरल प्राकृतिक रूप से ही Blood Pressure थोड़ा कम रहता है, जैसे कि 110-70 उनमें रहेगा, उसको भी नॉर्मली माना जाता है। उसको हम बहुत ज़्यादा उसको Low Blood Pressure उसको नहीं कहते हैं, क्योंकि कुछ 110-70 अगर है तो वो भी नॉर्मल है एक तरह से। कुछ लोगों का नॉर्मल रहता ही उतना है। यहाँ तक भी मैंने देखा है किसी किसी मरीज़ का तो 100 और 70 और किसी किसी का तो 100 और 60 भी उनका जो है वो नॉर्मल उसी पर चलते हैं वो। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा कम हो जाए Blood Pressure और आपको Blood Pressure लो होने की वजह से कुछ लक्षण शरीर में दिखने लगें, तब उसको ट्रीट करना चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ कि कुछ लोगों का जैसे कि 170 है या 110-70 है तो उनकी लाइफ नॉर्मल चलती है, उनको कोई थकावट नहीं होती, किसी प्रकार का उनको कमजोरी महसूस नहीं होती, जो लक्षण Blood Pressure के होते हैं उनको महसूस नहीं होते, तो उसको हम जो है नॉर्मल मान करके चलते हैं। किसी किसी के शरीर की प्रकृति ऐसी होती है। और हम ऐसा भी मानते हैं कि थोड़ा सा Blood Pressure अगर लो रहे तो वो ज़्यादा अच्छा है बजाय कि वो हाई हो, क्योंकि जो थोड़ा सा लो है वो हमारे शरीर में ज़्यादा अच्छा माना जाता है। क्योंकि जब भी प्रेशर हाई होगा तो जो पंपिंग है वो हमारे ऑर्गन्स में भी जो है तेज़ी से ब्लड जाएगा, किडनी के अंदर तेज़ी से ब्लड जाएगा, किडनी ख़राब हो जाती है हाई Blood Pressure से, हमारे ब्रेन में जाएगा, ब्रेन की कोई नस फट सकती है, उससे पैरालिसिस हो जाता है। तो इसलिए अक्सर जो है चिकित्सक लोग, डॉक्टर लोग भी आपको ये सलाह देते हैं कि नॉर्मल हो या उससे थोड़ा सा कम हो वो ज़्यादा बेहतर समझा जाता है, लेकिन बहुत कम नहीं होना चाहिए, उससे भी आपको कई प्रकार के रोग आते हैं। उसके बारे में आज चर्चा करेंगे, क्या लक्षण हैं, क्या सिम्टम्स हैं और क्या-क्या उसकी जो है उपचार हम लोग कर सकते हैं। जिस भी लोग, जिस भी व्यक्ति को, जिस भी को आदमी को ये प्रॉब्लम हो तो वो ज़रा ध्यान से सुने और सभी लोग सुने, क्योंकि कई बार एक ऐसा भी देखने में आता है कि आम आदमी को पता ही नहीं है कि Low Blood Pressure क्या होता है। तो लक्षणों को ज़रूर समझना चाहिए ताकि कभी आपको ऐसे लक्षण हो तो कम से कम आपको मालूम तो है कि कहीं मुझे Blood Pressure तो कम नहीं हो रहा है, क्योंकि आप Blood Pressure चेक कराते नहीं हैं और उसके साथ साथ अगर आपका प्रेशर लो है तो कई बार ऑर्गन्स में पूरी सप्लाई नहीं पहुंच रही है खून की पूरी सब, उससे भी आपको रोग आ सकते हैं। तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान से इस एपिसोड को आप सुनिए, आपको बहुत सारी चीज़ें हम इसमें बताने वाले हैं।
डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छे से बताया है कि Blood Pressure एग्जैक्टली क्या होता है और उसी में Low Blood Pressure के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। लेकिन फिलहाल हमारे लिए वक्त एक छोटे से ब्रेक का है। हम जल्द लौटते हैं इस छोटे से ब्रेक के बाद। आप देखते रहिए Arogya Mantra.